आप देख रहे हैं Alpha Defence. Alpha Defence Hindi में आपका स्वागत है। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Social Media पर, Facebook, Instagram, Twitter और इंग्लिश व्यूअर्स हमें ज्वाइन कर सकते हैं Alpha Defence इंग्लिश पर। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे extended range surface to air missile के बारे में, यानी कि XRSAM के बारे में। XRSAM DRDO द्वारा निर्मित एक साढ़े तीन सौ किलोमीटर रेंज वाली surface to air missile system होगी और क्योंकि इस समय एक साढ़े तीन सौ किलोमीटर की area warning APJ Abdul Kalam island के पास में दी गई है, जो कि शुरू होगी कल डेढ़ बजे से और रहेगी परसों साढ़े चार बजे तक। ये एरिया वार्निंग साढ़े तीन सौ किलोमीटर की है और XRSAM की भी रेंज साढ़े तीन सौ किलोमीटर की है। इस वजह से लोगों का मानना है कि ये एरिया वार्निंग XRSAM के लिए हो सकती है। हालांकि XRSAM को लेकर टारगेटेड डेट साल 2025 की है, लेकिन ये पॉसिबल है कि इस surface to air missile system का पहला टेस्ट अभी किया जाए। अगर इस मिसाइल के ग्राफिक्स को करीब से ऑब्जर्व किया जाए तो एक बात समझ में आती है कि ये मिसाइल सिस्टम एक एग्जिस्टिंग मिसाइल सिस्टम को इम्प्रूव करके बनाया जा रहा है। इस मिसाइल में ऊपर की ओर एक Barak 8 जैसी मिसाइल है और उसके नीचे एक बड़ा बूस्टर, जिसके वजह से इस मिसाइल की रेंज साढ़े तीन सौ किलोमीटर तक की हो जाएगी। अगर इस मिसाइल के एक टिपिकल मिशन को देखा जाए तो ये मिसाइल एक स्लो मूविंग टारगेट को, जैसे कि बॉम्बर, रिफ्यूलिंग टैंकर या एवैक्स को बहुत ज्यादा दूरी पर न्यूट्रलाइज कर सकती है, क्योंकि ये टारगेट बहुत ज्यादा मनूवर नहीं करते हैं। इस वजह से इस मिसाइल को बहुत ज्यादा डायरेक्शनल चेंजेस नहीं करने पड़ेंगे और ये मिसाइल एक ट्रेजेक्ट्री को फॉलो करते हुए काफी दूर तक जा सकेगी, जिससे इसका फ्यूल कंजम्पशन कम होगा और रेंज बढ़ जाएगी। इसके उलट जब ये मिसाइल एक फास्ट मूविंग टारगेट को चेज कर रही होगी, जैसे कि एक फाइटर जेट या क्रूज मिसाइल, तो इस मिसाइल को हवा में बहुत सारी मनूवर करनी पड़ेंगी और इन मनूवर्स के दौरान इस मिसाइल को और ज्यादा पावर का यूज करना पड़ेगा, जिससे फ्यूल कंजम्पशन बढ़ जाएगा और इस मिसाइल की रेंज कम हो जाएगी। फास्ट मूविंग टारगेट्स के लिए इस मिसाइल की रेंज 250 किलोमीटर की है, वहीं स्लो मूविंग टारगेट्स के लिए इस मिसाइल की रेंज साढ़े तीन सौ किलोमीटर की है। इस रेंज के लिए ये जरूरी हो जाता है कि ये मिसाइल एक डुअल पल्स मिसाइल हो और इसी वजह से बेसलाइन अस्त्रा के चांसेस बहुत कम हैं इस मिसाइल कॉन्फ़िगरेशन में यूज होने के। डुअल पल्स को हम लोग पहले एक्सप्लेन कर चुके हैं और अगर आपने वो वीडियोस देखे हैं तो आप इस वीडियो को आगे बढ़ा सकते हैं, टाइम स्टैम्प मैं ऊपर डाल दूंगा। डुअल पल्स में दो रॉकेट मोटर्स होती हैं और इनिशियल बूस्ट के बाद में ये रॉकेट मोटर्स स्टार्ट हो जाती हैं। रॉकेट मोटर्स के साथ में सबसे बड़ी परेशानी है, इनको स्टार्ट करने के बाद में बंद करके रीइग्नाइट नहीं किया जा सकता, यानी कि अगर आपको उस थ्रस्ट की आवश्यकता नहीं है तब भी ये रॉकेट मोटर चलती रहेगी और फ्यूल बर्बाद होता रहेगा। इसके कारण इस तरीके की मिसाइल्स की रेंज काफी ज्यादा कम होती है और इस चीज को ओवरकम करने के लिए डुअल पल्स का प्रयोग होता है।
पहली पल्स जब पहली रॉकेट मोटर खत्म हो जाती है वहां तक होती है, और जब पहली रॉकेट मोटर खत्म होती है उस समय ये मिसाइल काफी ज्यादा स्पीड में होती है और इस मोमेंटम के साथ में ये मिसाइल काफी दूर तक उसी ट्रेजेक्ट्री में जा सकती है। और इस समय इस मिसाइल को अपने पीछे रॉकेट मोटर की आवश्यकता नहीं होती है, यानी कि बिना किसी थ्रस्ट के ये मिसाइल काफी दूर तक जा सकती है। और जब ये मिसाइल या तो स्लो होने लगती है या इसको मनूवर करने की आवश्यकता होती है, तब दूसरी मोटर को टर्न ऑन कर दिया जाता है। इस अप्रोच के कारण इस मिसाइल की ओवरऑल रेंज काफी हद तक बढ़ जाती है। अगर इस मिसाइल के पार्ट्स की बात की जाए तो सामने की ओर इस मिसाइल में एक रेडार सीकर होगा। ये रेडार एक्टिव और पैसिव मोड दोनों में काम करेगा। क्योंकि ये मिसाइल एक एक्सटेंडेड रेंज मिसाइल होगी तो इस मिसाइल को एक्सटर्नल गाइडेंस की आवश्यकता पड़ सकती है। इस मिसाइल को मिड कोर्स गाइडेंस मिलेगा इनर्शियल नेविगेशन से, और सीकर के तुरंत पीछे इस मिसाइल का नेविगेशन और इलेक्ट्रॉनिक सेगमेंट होगा। फिर होगा इस मिसाइल का वॉरहेड, जिसकी मदद से ये टारगेट को डिस्ट्रॉय करेगी, और उसके बाद होगा इस मिसाइल का प्रपल्शन सिस्टम। इस प्रपल्शन सिस्टम में होगी डुअल पल्स रॉकेट मोटर्स और आखिर में एक बड़ा बूस्टर। अगर इसके प्रपल्शन सिस्टम में प्रोपेलेंट्स की बात की जाए तो इस मिसाइल में डेफिनेटली कॉम्पोजिट प्रोपेलेंट का प्रयोग किया जाएगा और इसमें ऑक्सीडाइजर और फ्यूल की मात्रा को एडजस्ट करके एक एडिशनल रेंज अचीव की जाएगी। प्रोपेलेंट का कॉन्सेप्ट इजी है। प्रोपेलेंट्स के अंदर एक ऑक्सीडाइजर होता है, एग्जाम्पल के तौर पर अमोनियम परक्लोरेट, उसके साथ में फ्यूल होता है जैसे कि पाउडर्ड एल्यूमिनियम, साथ में होते हैं बर्न रेट कैटलिस्ट, और फिर इन सारी चीजों को बाइंड करने के लिए इलास्टोमर यूज किए जाते हैं जैसे कि हाइड्रोक्सी टर्मिनेटेड पॉलीब्यूटाडाइन। ये इन सभी पार्टिकल्स को साथ में बाइंड करके एक रबर जैसा मटेरियल बना देती है, जिससे मिसाइल के अंदर ये सारे मटेरियल मूव नहीं करते हैं और इसी वजह से इस मिसाइल का ट्रांसपोर्टेशन आसान हो जाता है। कई लोगों को आपने ये कहते हुए सुना होगा कि सॉलिड प्रोपेलेंट वाली मिसाइल्स लंबे समय तक रखी जा सकती हैं और उनका ट्रांसपोर्टेशन आसान होता है, तो उसका प्रमुख कारण यही इलास्टोमर्स हैं। बर्न रेट कैटलिस्ट और ऑक्सीडाइजर के रेशियो को चेंज करके अगर इसको इंक्रीज किया जाता है तो इस मिसाइल की स्पीड बढ़ जाती है, वहीं इसको कम किया जाता है और फ्यूल को बढ़ाया जाता है तो इसकी स्पीड तो कम हो जाती है लेकिन रेंज बढ़ जाती है। और क्योंकि XRSAM में एक लंबी रेंज की आवश्यकता होगी तो ये कॉम्बिनेशन उसी के हिसाब से एडजस्ट किया जाएगा। अब बात करते हैं इस मिसाइल के गाइडेंस सिस्टम के बारे में। क्योंकि ये मिसाइल सिस्टम एक लॉन्ग रेंज मिसाइल सिस्टम होने वाला है, इस वजह से इस मिसाइल सिस्टम का गाइडेंस थोड़ा डिफरेंट होगा। इस मिसाइल सिस्टम के गाइडेंस में एक्टिव और पैसिव मोड दोनों होंगे। क्योंकि मिसाइल सिस्टम में यूज होने वाले रेडार सीकर की रेंज बहुत ज्यादा नहीं होती है, तो ये तभी काम कर सकते हैं जब मिसाइल टारगेट के करीब पहुंच जाती है तब, और इस मिसाइल को टारगेट के करीब तक ले जाने का काम इनर्शियल नेविगेशन करता है।
वहीं जब ये मिसाइल पैसिव मोड में काम करती है तब ये पूरा ऑपरेशन होता है सेमी एक्टिव। यहाँ पर डिफरेंस समझना जरूरी है। मिसाइल का सीकर पैसिव मोड में है, लेकिन पूरी कॉन्फ़िगरेशन सेमी एक्टिव है, क्योंकि एक सेकेंडरी सोर्स से रेडार रेडिएशन टारगेट के ऊपर भेजी जा रही है और इस मिसाइल का सीकर इन रिफ्लेक्टेड रेडिएशन को रिसीव करता है और मिसाइल को उसकी तरफ गाइड करता है। लेकिन यहाँ पर सबसे इंटरेस्टिंग चीज होगी इस मिसाइल सिस्टम में यूज होने वाला रेडार, और ये एक ऐसा सेगमेंट है जिसमें पिछले कुछ सालों में भारत ने बहुत ही बेहतरीन काम किया है और ये देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले समय में कौन सा रेडार इस सिस्टम में यूज किया जाता है। आज के इस वीडियो में रखते हैं केवल इतना ही।
आपको क्या लगता है बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। आगे आप कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और अगर नहीं पसंद आया तो बताइए हमें कमेंट सेक्शन में आखिर क्यों। देखते रहिए Alpha Defence. धन्यवाद। जय हिंद।